Hello friends, welcome to I study. FCI food corporation of India की ओर से एक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया AG3 के लिए। इसकी चारों शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। ऑलरेडी तीन शिफ्टों की कंप्लीट एनालिसिस मेरे द्वारा कर दी गई है। उन सारी एनालिसिस के लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। सारे शिफ्टों में जीके के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं 25, हर एक शिफ्ट के 25 क्वेश्चन की एनालिसिस सेपरेट वीडियो के द्वारा की गई है। उन वीडियो के लिंक भी आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये इसका एग्जाम का phase 1 कंडक्ट करवाया जा रहा है। ये जो phase 1 है आप लोगों का हर एक पोस्ट के लिए कॉमन है, इररिस्पेक्टिव ऑफ the post. आपने किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर रखा हो, phase 1 कॉमन है। तो इसकी आज 1 जनवरी को चारों शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। और जो च-, फोर्थ शिफ्ट की मैंने कंप्लीट एनालिसिस ऑलरेडी कर दी थी, लेकिन उस शिफ्ट में जो जीके के 25 क्वेश्चन है उसकी एनालिसिस नहीं की थी। तो अब मेरे पास सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जीके के जितने भी 25 क्वेश्चन मुझे मिले हैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी बता दूंगा, जिससे आप लोगों को जो एक्सपेक्टेड एग्जाम है आप लोगों का जो 7 तारीख को है, 14 को है, उसमें थोड़ी बहुत हेल्प मिल सके। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं एक एक करके क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है what is stand in P A N. P A N में पी की फुल फॉर्म पूछी है, पूछी है तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है परमानेंट अकाउंट नंबर होती है। तो आप लोगों को याद रखना है, हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन फुल फॉर्म से रिलेटेड पूछा गया है। अगर आप लोग चाहोगे तो मैं एक पीडीएफ आप लोगों को फुल फॉर्म से रिलेटेड प्रोवाइड करवा दूंगा, उसमें सारे इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म मिल जाएंगी। अगर आप लोग वो पढ़कर चले जाएंगे तो जो आप लोगों की अपकमिंग डेज में शिफ्ट होंगी उनमें आप लोगों की बहुत ही हेल्प हो जाएगी। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोनियो पोलो एयर जो एयरपोर्ट है ये किस स्टेट में सिचुएटेड है। तो ये आप लोगों का अरुणाचल प्रदेश में स्टेटेड है। कौन सा? दोनियो पोलो एयरपोर्ट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एक दो एग्जाम में पहले भी रिपीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था lowest literacy rate in which state. Bharat में जो है ना लिटरेसी स्टेट किस स्टेट में सबसे कम है, तो वो आप लोगों का बिहार में है। अगर पूछे सबसे ज़्यादा किस में है तो वो आप लोगों का केरला में है। अगर यूटी की बात करें, यूटी में सबसे ज़्यादा किस में, तो लक्षद्वीप में। आप लोग याद रखना लक्षद्वीप में हाईएस्ट लिटरेसी रेट है इन यूटी। तो अगर ये जो 2011 का सेंसस है इससे भी हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिला है। इसकी भी पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं अगला क्वेश्चन पूछा गया who brings economic reforms in Delhi Sultanate. जो दिल्ली सल्तनत है ना उसमें इकोनॉमिक्स रिफॉर्म्स कौन से रूलर लेकर आए थे, तो ये लेकर आए थे अलाउद्दीन खिलजी लेकर आए थे। इनका टाइम पीरियड भी आप लोगों को याद रखना है, 1296 से लेकर के 1316 के बीच आए थे। और ये दूसरी डायनेस्टी थी। सबसे पहले डायनेस्टी आप लोगों की स्लेव डायनेस्टी थी, जिसको ममलूक डायनेस्टी भी बोलते हैं, जो 1206 में स्टार्ट हुई थी और 1290 तक चली थी। तो वो आप लोगों की स्लेव डायनेस्टी थी। स्लेव डायनेस्टी के बाद आप लोगों की खिलजी डायनेस्टी आती है, जिसको जलालुद्दीन खिलजी इसके फाउंडर थे और ये 1290 से लेकर के 1320 के बीच चली थी। 1290 से 1320 के बीच। 1320 में फिर एक नई डायनेस्टी बनती है, उसको बोलते हैं आप लोगों की तुगलक डायनेस्टी, जिसके जो फाउंडर कौन थे, गयासुद्दीन तुगलक थे, जो 1320 से लेकर के 1351 तक उन लोगों ने रूल किया था। तो उसके बाद आप लोगों की तुगलक डायनेस्टी, तुगलक डायनेस्टी आप लोगों की ख़त्म होती है जा कर के तेरह सौ बीस, तेरह सौ इक्यावन। उसके बाद नेक्स्ट डायनेस्टी आएगी, वो सारी मैं भी आप लोगों को एक पीडीएफ से प्रोवाइड करवा दूंगा, उसमें आप लोग एक एक करके सारे डायनेस्टी याद कर सकते हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया, पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पर हुई थी? तो आप लोगों को इसको ट्रिक याद रखने की है कि पहली बार कोई भी काम होगा तो आप लोग घर से करेंगे, तो राजगृह, तो राजगृह में पहली बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। और जो राजगृह है ये कहाँ से है? बिहार में है ये। उसके बाद मैं आप लोगों के लिए जो अपकमिंग शिफ्ट होंगी आप लोगों की, उनमें कोई और काउंसिलिंग के बारे में पूछ सकता है, तो मैं आप लोगों को सारी काउंसिल बता देता हूँ कि सारी बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुई थी, कहाँ कहाँ हुई थी। जो पहली हुई थी वो अजातशत्रु के टाइम पर हुई थी, राजगृह में हुई थी, और इसमें इसके जो चेयरमैन कौन थे? महाकश्यप थे। आप लोगों को चेयरमैन भी याद रखना है। उसके बाद दूसरी कहाँ पर हुई थी? ये आप लोगों के कालाशोक के टाइम पर हुई थी और वैशाली में हुई थी, और इसमें जो आप लोगों के कौन थे? सब कामी इसके चेयर चेयरमैन थे। उसके बाद थर्ड काउंसिल कहाँ पर हुई थी? अशोका के टाइम पर हुई थी, और ये पाटलिपुत्र में हुई थी, और इसमें जो मोगली पुत्तिस जो है ना, मोगली पुत्तिस इसके चेयरमैन थे। जो लास्ट हुई थी आप लोगों की फोर्थ, वो कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, कनिष्क के टाइम में, और कश्मीर में हुई थी फोर्थ काउंसिल। और इसके आप लोग चेयरमैन भी याद रख सकते हो, वसुमित्र। तो चारों काउंसिल आप लोग याद रखना। जो आप लोगों के एग्जाम सात तारीख, चौदह तारीख, इक्कीस और उनतीस को होंगे, तो उनमें यहाँ से आप लोगों को एक काउंसिल जरूर देखने को मिल सकती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Who is the minister of the Panchayati Raj. जो पंचायती राज मिनिस्टर के बारे में पूछा तो कौन है? गिरिराज सिंह है, और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी आप लोग याद रख सकते हैं, बेगूसराय से ये सांसद है, इंपॉर्टेंट है याद रखना। तो सारे मिनिस्ट्री आप लोग याद कर सकते हैं जिनका एग्जाम सात तारीख को होगा कि कौन सा मिनिस्टर के पास कौन सी मिनिस्ट्री है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, Name the acid present in the ant sting. जब आप लोगों की चींटी वगैरह काट लेती है या फिर कोई डंक मार लेती है तो उसमें पूछा कौन सा एसिड बॉडी में इंजेक्ट करती है, तो वो फॉर्मिक एसिड इंजेक्ट करती है। इसका दूसरा नाम मेथेनोइक एसिड भी होता है, और इसका फॉर्मूला भी आप लोग याद रख सकते हो, H C double O H इसका फॉर्मूला होता है, कुछ, कुछ भी पूछ सकता है इसमें से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, तो जे ट्वेंटी की जो समिट है दो हज़ार तेईस में कहाँ पर होगी? ये इंडिया में होगी। अगर पूछ ले दो हज़ार बाईस में कहाँ हुई तो इंडोनेशिया में हुई है। और याद रखना इंडिया में एक इसकी एक मीटिंग, सब मीटिंग आप लोगों की कश्मीर में भी देखने को मिलेगी, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है। और ये कौन से नंबर की मीटिंग है, अगर आप लोग चाहो तो याद रख सकते हो, ये एटीन्थ नंबर की मीटिंग है जे ट्वेंटी की। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, B R O, B R O की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन होती है। ये कब बना था? सात मई उन्नीस सौ साठ को बना था। कब बना था बी आर ओ? सात मई उन्नीस सौ साठ को बना था। इसको हेडक्वार्टर कहाँ से है? दिल्ली में है। उसके बाद याद रखना इसने बी आर ओ ने एक रोड बनाई है, उसको Guinness world book of record में दर्ज किया गया है। उस रोड, वो रोड कहाँ पर बनाई गई? लद्दाख में बनाई गई है। सारे डिटेल हम लोग देख लेते हैं उस रोड के बारे में क्या क्या है। बावन किलोमीटर की रोड है आप लोगों की, और ये किसको किसको कहाँ से जोड़ती है? तो चिसुमलो को जोड़ती है, दैमचौक को जोड़ती है, चिसुमलो को दैमचौक से जोड़ती है। और इसकी हाइट भी आप लोग याद रख सकते हैं, उन्नीस हज़ार चौबीस फीट की ऊंचाई पर ये उमलिंगला पास में बनाई गई है। हायर मोटरेबल रोड है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद देख लेते हैं which of the following in एक ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा एक शेड्यूल बैंक नहीं है, वो फॉरेनर बैंक दे रखे थे कि शेड्यूल बैंक नहीं है। अगर इसमें से आप लोगों को याद है कि ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया तो, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे इसका आंसर एग्जैक्ट मिल जाए। जैसे ही क्वेश्चन मुझे मिल जाएगा इसका आंसर मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद देख लेते हैं अगला क्वेश्चन पूछा गया है इंदिरा सागर डैम, जो इंदिरा सागर डैम है ये किस रिवर पे है? तो ये आप लोगों का नर्मदा रिवर पर है। नर्मदा रिवर गुजरात, वो क्या नाम वहाँ पर गुजरात में एंड गुजरात में फ्लो होती है, जिस पर आप लोगों की स्टेच्यू ऑफ यूनिटी भी मिल सकती है। उसके बाद आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कलिंग अवार्ड, जो कलिंग अवार्ड होता है ये किस स्टेट के द्वारा दिया जाता है? तो आप लोगों को याद रखना उड़ीसा स्टेट के द्वारा दिया जाता है। इसके फाउंडर बीजू पटनायक थे और ये किसके सहयोग से दिया जाता है? यूनेस्को के सहयोग से दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है, आप लोग यूनेस्को भी याद रखना। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कलिंग अवार्ड को कौन देती है, तो यूनेस्को भी साथ में रहती है, उड़ीसा की गवर्नमेंट भी रहती है। ये अवार्ड कब फाउंड किया गया था? 1952 में फाउंड किया गया था ये अवार्ड। और ये किस फील्ड में दिया जाता है? साइंस की फील्ड में दिया जाता है। ये भी आप लोगों को याद रखना है इसकी फील्ड भी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था father of the economics, father of economics किसको बोला जाता है? एडम स्मिथ को बोला जाता है, एडम स्मिथ को बोला जाता है। फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन भी पूछा गया है, फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन भी पूछा गया है। तो आप लोगों को फादर भी याद रखने हैं कि कुछ फील्ड के किसको फादर बोला जाता है। अलग से फादर वाली पीडीएफ मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा वो टेलीग्राम ग्रुप में, तो टेलीग्राम ग्रुप भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए जो भी fci ag 3 का एग्जाम देने वाले कैंडिडेट हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो स्टार्टअप इंडिया लॉन्च है ये किस ईयर में लॉन्च किया गया था? तो 16 जनवरी 2016 को लॉन्च किया गया था। एक पॉइंट आप लोगों को और याद रखना, 16 जनवरी को 2022 में पहली बार नेशनल स्टार्टअप डे मनाया गया है। कौन सा डे? नेशनल स्टार्टअप डे 16 जनवरी को पहली बार मनाया गया है 2022 में। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर, जो टेम्परेचर है उसकी एसआई यूनिट पूछी गई तो केल्विन होती है, हर कोई जानता है टेम्परेचर की एसआई यूनिट, यानी यूनिट से भी क्वेश्चन देखने को मिला है। लास्ट शिफ्ट में पूछा गया था मास की एसआई यूनिट पूछी गई थी। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पूछा गया है हो मिंट द कॉइन, जो कॉइन मिंट करता है इसका किसके पास अधिकार है कॉइन मिंट करने का? जो सिक्के हैं ये हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिंट करती है, अगर नोट छापे तो वो आरबीआई छापता है, याद रखना। और एक रुपये का नोट देखे तो एक रुपये का नोट भी हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही छापती है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पूछा गया है मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो खेल रत्न अवार्ड है किसको दिया गया 2022 में? तो ये दिया गया अर्चना शरत कमल को दिया गया। इंपॉर्टेंट है मेजर ध्यानचंद अवार्ड। और कितनी राशि दी जाती है इसमें, कितना पैसा दिया जाता है? एक कैश प्राइस दिया जाता है 25 लाख रुपये का, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है process of bringing seed from the pomegranate, तो इसका थ्रेसिंग आंसर है, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिला है, आप लोग बता सकते हैं कि ये क्वेश्चन एग्जैक्ट क्या था। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोडिग्रेडेबल मटेरियल के बारे में पूछा गया था कि बायोडिग्रेडेबल मटेरियल क्या था। इस क्वेश्चन को भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया है और इसका करेक्ट आंसर ये होगा। बाकी फिर ये क्वेश्चन जब मुझे मिल जाएगा मैं उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, वहां से जाकर के आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा एक डेली प्रिजर्वेटिव की तरह यूज़ हो, नहीं होता है, तो पूछा था कि नहीं यूज होता है जो डेली प्रिजर्वेटिव यूज करते हैं हम, तो आप लोग देख सकते हैं ऑयल भी यूज होता है, शुगर चाशनी वगैरह में यूज होता है, साल्ट भी अचार वगैरह में यूज होता है, विनेगर आप लोगों का यूज होता है, ये तो कर्ड हो सकता है इसका आंसर, तो इसका आंसर आप लोगों का दही रहेगा, ये किसी भी तरीके का एज ए प्रिजर्वेटिव नहीं यूज होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया।
एक क्वेश्चन पूछा गया था East India Company in the bank of which river. ये क्वेश्चन बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं मिला, इस क्वेश्चन में एरर है। आप लोग बता सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था, फिर हम लोग इसका आंसर कमेंट में कर देंगे, आप लोग वहाँ से जा करके आंसर चेक कर लेना कि इसको आंसर क्या रहेगा। मे भी हो सकता है कि ये पूछा हो कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने पहली फैक्ट्री किस स्टेट में एस्टेब्लिश की थी, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन हो सकता है। आप लोग बता दीजिएगा ये क्वेश्चन चेक करके कि ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है। बाकी 23, 24, 25 ये तीन क्वेश्चन नहीं मिले हैं। अगर आप लोगों में से किसी भी कैंडिडेट को जिसने F C I A G three का shift 4 में एग्जाम दिया है, ये तीन चार क्वेश्चन याद है तो वो कैंडिडेट प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, जिससे बाकी आने वाले कैंडिडेट को थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल सके कि किस, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये कंप्लीट जीके की एनालिसिस थी 25 क्वेश्चन जो मेरे द्वारा कर दी गई है। अगर आप लोग चाहते हैं जो 7 तारीख का एग्जाम होगा उसके भी हर एक शिफ्ट की एनालिसिस की जाए, उसके लिए भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं। एक रिक्वेस्ट हो रहा है आपसे, अगर आप लोग ये भी चाहते हैं कि आप लोगों को जो स्टैटिक जीके और करंट की पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाए, उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। सारे पीडीएफ मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूंगा। कुछ पीडीएफ मैंने प्रोवाइड करवा रखी है लास्ट सिक्स मंथ की, तो टेलीग्राम ग्रुप आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उस ग्रुप का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई एनालिसिस पसंद आती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। बस यही था, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.